पशुशाला या शेड बनाने की जानकारी। हेलो दोस्तों, Vaishnavi Organic DAIRY FARM में आपका स्वागत है। आज मैं आपको शेड या पशुशाला बनाने की जानकारी देता हूँ। शेड बनाने का बुनियादी वशुल, शेड सादा, हवादार और जानवरों के लिए आरामदायक हो और हम हमारे लिए सुविधाजनक हो। एक अच्छे शेड कम मजदूर में बेहतर अच्छा काम कर सके। शेड का डिजाइन ऐसा हो कि आरामदेह माहौल में खुला छोड़ा जाए और 24 घंटे पानी पी सके व दाना खा सके गाय। फार्म पर काम करने वाले लोगों के लिए जानवरों की रखवाली और उन्हें दाना देना आसान हो। शेड मौसम के आधार पर हो, सर्दियों में ज़्यादा धूप, गर्मियों में ज़्यादा देर तक छाया शेड में रहे। इर्द गिर्द साफ सफाई हो, शेड की सफाई और मुसलसल देखभाल हो सके। जब शेड का निर्माण किया जाए तो ऐसी जगह का इस्तेमाल किया जाए जहाँ ज़रूरत के हिसाब से जानवर बाहर आराम से घूम सके। शेड की जगह हमेशा इर्द गिर्द की जगह से ऊंची हो ताकि आसानी से सफाई हो सके। ताज़ा और साफ पानी का इस्तेमाल ज़रूरत के हिसाब से उपलब्ध हो। गर्मियों में हवा का शेड से निकलना, निकलने का जगह हो। डेयरी फार्म आबादी से दूर हो, मार्केट तक मिल्क पहुंचाना आसान हो, गाँव से जुड़ता सड़क से नज़दीक हो, बिजली की सप्लाई आसान हो। मैनुअल डेयरी फार्म जो पूरा काम मजदूर संभालता है। सेमी मैकेनाइज्ड डेयरी फार्म जिसमें कुछ काम मजदूर और बाकी काम मशीन से पूरा होता है। मैकेनाइज्ड डेयरी फार्म जिसमें पूरी तरह से काम मशीन के द्वारा किया जाता है। शेड बनाने से पहले कुछ अहम बातों का ख्याल रखें। पहला, शेड पूरब से पश्चिम की तरफ होना चाहिए। हर जानवर के बीच शेड में चार-चार फीट का दूरी होना चाहिए। चार-चार फीट पर पाँच इंच का ईंट या लोहे के एंगल का दीवार होना चाहिए। दोनों शेड के बीच में दूरी कम से कम छः से आठ फीट का होना चाहिए। पावर टेलर से भी या ट्रॉली के द्वारा चारा डाला जा सके या चारे को स्टोर भी किया जा सके ताकि चारा डालने का सुविधा सूखा चारा रखने का सुविधा हो। फेस टू फेस शेड में गाय को खड़ा होने के लिए आठ से दस फीट दोनों तरफ़ जगह होना चाहिए। खुला जगह कम से कम तीस से पैंतीस फीट होना चाहिए। खुले जगह में बालू डालकर आरामदेह बनाते हैं, जिससे गायों को घूमने और बैठने में और नेचर से कनेक्ट होने में सहायता मिलती है। जबकि जानवर के खड़े होने वाले बरामदों की छत 12 से 13 फीट होता है। मुँह के तरफ़ फ्रंट से 12 से 13 फीट और 10 से 11 फीट गाय के पीछे वाली दीवार होता है। बेहतर सफ़ाई के लिए हर 25 फीट में एक फीट ढलान होना चाहिए। दाना रखने वाला रूम, दवाई रखने वाला आलमीला, आलमीरा, चारा, हरा चारा कटिंग रूम, बीमार जानवरों के लिए अलग कमरे रखें। जानवर का पेशाब निकलने वाला नाला एक फीट गड्ढा हो, ऊपर से जाली लगा हो। शेड को टेम्परेचर मेंटेन करने वाला, करने के लिए फ़ैन फॉगर सिस्टम और टेम्परेचर मशीन का इस्तेमाल करना चाहिए। मिल्किंग मशीन होना ज़रूरी है। गोबर ढोने वाला छोटा ट्रॉली होना ज़रूर चाहिए। Manual hand operated dung closure होना ज़रूरी है। समरसेबल द्वारा पानी का सिस्टम लगाना चाहिए। स्प्रे या गाय को धुलाई करने के लिए प्रेशर मशीन का होना ज़रूरी है। गाय के नाद में वाटर सिस्टम होना ज़रूरी है। शेड में म्यूजिक सिस्टम होना ज़रूरी है। ऑटोमेटिक मसाज ब्रश सेंसर वाला होना चाहिए या आप ऐसे भी खुद से भी बना बना सकते हैं जिससे खुजली करना है या जानवरों की जो है शारीरिक शरीर को सहलाने में या रगड़ने में मदद मिलता है। शेड बनाते समय फर्श पर पैर फिसले ना, इससे बचाने के लिए लंबा लाइन खींचना चाहिए। पूरा एरिया का बाउंड्री वॉल होना चाहिए। एक दाना रूम होना चाहिए। दोनों ओर नाद के बीच का दीवार 2.5 फीट ज़्यादा ऊँचा होना चाहिए और थोड़ा गड्ढा ज़्यादा होना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन तक उसमें भूसा या ड्राई फोल्डर रख सकें। शेड का बाउंड्री वॉल सात से छः फीट के होना चाहिए, खुला होना चाहिए, जिससे चारों तरफ़ जानवरों को दिखाई देना चाहिए। उसमें जाली लगा होना चाहिए। खुला जगह के बीच में गोलाकार बड़ा वाला नाद खाना खाने और पीने के लिए बनाएँ।
ज़्यादा दूध देने वाली गाय को मैट की ज़रूरत होगा। सीमेन स्टोर करने के लिए एक एआई कंटेनर की ज़रूरत होती है और एक एआई गन जो सीमेन देने के लिए गायों की ज़रूरत पड़ती है। फार्म पे आप सीसीटीवी कैमरा का भी उपयोग कर सकते हैं। सुरक्षा और टेक्निक के माध्यम बेहतर फार्म संचालन के लिए। काव में सेंसर बेल्ट भी गले में लगा होना चाहिए, जो पूरा बायोडाटा कंप्यूटर के माध्यम से मालिक तक पहुंचाता है। एग्जॉस्ट फैन भी जो गंदा हवा को बाहर निकाल सके होना चाहिए। बछड़ी के लिए भी जाली वाला शेड होना चाहिए। वेंटिलेटर फैन लगाना चाहिए। म्यूजिक सिस्टम लगाना चाहिए जिससे गाय हैप्पी रह सके। अपने फार्म के आगे गेट के पास छः फीट तक छः इंच डीप गड्ढा रखना चाहिए। पानी भरकर ताकि फार्म से बाहर या अंदर जाने पर पैर साफ होकर जाएगा। रबर मैट को हर सप्ताह में हटाकर ब्लीचिंग पाउडर से सफाई करना चाहिए। काउ मैट लंबा चालीस फीट वाला लगाना चाहिए, टुकड़ों वाला लगाना नहीं चाहिए। टेम्परेचर बुखार नापने वाला यंत्र को भी ज़रूर रखना चाहिए या प्रयोग में लाना चाहिए। वेदर की तापमान या फार्म की टेम्परेचर मापने वाला मशीन या इक्विपमेंट की आवश्यकता होती है, वो भी आपके फार्म में उपलब्ध होना चाहिए। वैष्णवी डेयरी फार्म आपको शेड में एक अच्छे शेड निर्माण में क्या-क्या सावधानियाँ बरतना चाहिए और कैसे आप एक अच्छे फार्म का निर्माण कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी उपलब्ध कराती है। आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Vaishnavi dairy farm video को लाइक एंड शेयर करें और आने वाला समय में नए वीडियो आपको उपलब्ध कराया जाएगा। फार्म में सदैव जो है सुरक्षा के माध्यम को देखते हुए इन सब जानकारियों को उपलब्ध कराया गया है। Thank you so much.